तो हाय फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह और आप देख रहे हैं Civil Engineering Support। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं, मैं डेली हाउस कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड कम से कम एक वीडियो इस चैनल पे डालता हूं, ताकि जो आम लोग हैं, जो आम जनता है, जो इंजीनियर हायर नहीं कर सकते हैं, इंजीनियर का भारी भरकम खर्च नहीं उठा सकते हैं, वो घर बैठे ही सारी जानकारी ले पाएँ और वो अपना घर जो है वो सुंदर, आकर्षक और टिकाऊ बना पाए। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं, ये जो plinth beam आप देख रहे हैं उसके नीचे जो किया हुआ brickwork है, तो आखिर उसका क्या महत्व है, वो कितना ऊंचा करना चाहिए, मतलब कि कितना रद्दा चलाना चाहिए। दूसरी बात मैं आपको बताने वाला हूं कि इसको अगर brickwork नहीं करते हैं तो आपको क्या दिक्कत होगा, brickwork का क्या काम है, मतलब कि plinth beam के जो नीचे वाला काम है, हर एक डिटेल आपको जो इस वीडियो में देने वाला हूं brickwork से रिलेटेड। मैं फुटिंग वगैरह पे नहीं जा रहा हूं, सिर्फ और सिर्फ brickwork पे ही इस वीडियो में मैं आपको बात करने वाला हूं। आप जब अंदर का plinth beam, इसको, अ, मिस्त्री लोग टाई बीम भी बोलते हैं, तो ये टाई बीम देख रहे हैं, plinth beam देख रहे हैं, तो सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे देखेंगे तो एक ही रद्दा, एक ही ईंट जो है वो चलाया गया है और उसके ऊपर plinth beam की ढलाई कर दी गई है। लेकिन आप जैसे बाहर देख रहे हैं, बाहर में तीन रद्दा, दो रद्दा, कहीं पे चार रद्दा, मतलब कोई इसका यूनिफॉर्म नहीं है कि यहाँ कहाँ पे कितना जो है वो चलाया गया है। तो आखिर ऐसा क्यों, क्यों है, क्या ये गलत है, क्या ये सही है, इसी टॉपिक पे मैं इस बात में बात करने वाला हूँ। दोस्तों, सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि brickwork क्यों किया गया है। दोस्तों, जैसे कि plinth beam का हमारा काम रहता है कि जो हमारा लोड आता है, अ, पिलर से होते हुए, उस लोड को ये डिस्ट्रीब्यूट कर देता है, मतलब कि बांट देता है लोड को, और हमारा घर जो है वो मजबूती से खड़ा रहता है। तो लोड बांटने के लिए एक लेवल में हमारा plinth beam का होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। जब तक हमारा एक लेवल में plinth beam नहीं रहेगा, मतलब ऊंचाई ज़मीन से उसका एक लेवल में नहीं आएगा, तब तक हमारा plinth beam देने का कोई मतलब नहीं रह जाता। आप किसी भी घर में जाकर के देखिए, कोई, कोई सा भी आप भूखंड हो, मतलब कि कोई सा भी ज़मीन हो, लेकिन जब भी आप plinth beam देखते हैं तो वहाँ पे सारे plinth beam का जो हा-, अ, हाइट रहता है वो बिल्कुल एक लेवल में आ गया रहता है, एक पूरा एक साइज में रहता है। और यही काम जो है वो plinth beam का है। जब तक वो हाइट में नहीं रहेगा, पूरा लोड को, अ, डिस्ट्रीब्यूट मतलब कि बांट नहीं पाएगा वो एक दूसरे बीम पे, और जो हमारा घर है वो मजबूत नहीं हो पाएगा। तो अब ईंट का क्या काम है, बहुत जगह आपने देखा होगा कि बिना ईंट के भी plinth beam की ढलाई हो जाती है। आपने बहुत जगह ऐसा देखा होगा जहाँ पे, अ, घर हमारा बहुत ज़्यादा गड्ढा में रहता है, मतलब ज़मीन बहुत ज़्यादा गड्ढा रहता है, तो वहाँ बिना brickwork के भी जो है वो ये ढलाई हो जाती है सेंटरिंग वगैरह करके। तो आपने इस वीडियो के माध्यम से सीखा कि हम plinth beam बिना brickwork के भी करवा सकते हैं, ठीक है, बशर्ते brickwork दिया जाता है कि हमारा plinth beam एक लेवल में आ जाए ताकि हम लोगों को ढलाई करने में आसानी हो। और नीचे अगर हम लोग एक ईंटा दे देते हैं तो उसके बाद जो ढलाई का जो मसाला रहता है, जो कंक्रीट रहता है, वो फिर अच्छा होता है। क्योंकि हमारा सीमेंट वगैरह रहता है एक जगह जो बांध कर रहता है, वैसे मिट्टी में हम लोग आरसीसी डायरेक्ट जो है वो नहीं करते हैं। मिट्टी में अगर आरसीसी करना होगा तो उसके नीचे जो पीसीसी थोड़ी सी करनी होगी। तो इस चीज़ के लिए हम लोग brickwork करते हैं और बहुत जगह जो है वो बिना brickwork के भी जो है वो ढलाई plinth beam की हो जाती है। तो ऐसा कोई घबराने वाली बात नहीं है। मुझे उम्मीद है आप समझ गए होंगे कि plinth beam क्यों दिया जाता है और brickwork का क्या महत्व है। धन्यवाद दोस्तों।